हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam helper में। तो दोस्तों, बहुत ही बड़ी खुशखबरी जो है निकल कर आ रही है यूपीपीएससी की तरफ से। यूपीपीएससी यानी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से जो है Computer Operator की जो है vacancy निकल कर आई है, जिसमें आपको तीन तरह की vacancy निकल कर आई है, Computer Operator, प्रोग्रामर और सिस्टम मैनेजर। ठीक है, इसके जो फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं, फॉर्म फिल वो आज से स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, इस वीडियो में हम इसका जो है क्या इसमें एलिजिबिलिटी मांगी गई है, एज क्या रहेगी, फीस क्या रहेगी, एग्जाम पैटर्न क्या होगा, सैलरी क्या रहेगी, vacancy क्या रहेगी, सिलेबस, सब कुछ जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम से जुड़ी इन्फॉर्मेशन को पाने के लिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो इंपॉर्टेंट डेट्स में आपको जैसा कि दिख रहा होगा, ऑनलाइन आवेदन जो स्टार्ट होंगे वो तीन ग्यारह से स्टार्ट हो गए हैं और जो इसके आवेदन अंतिम चलेंगे वो चलेंगे तीन दिसंबर तक, यानी तीन नवंबर से तीन दिसंबर तक आपके जो है ऑनलाइन आवेदन होने वाले हैं। ठीक है, इसके बाद हम देख लेते हैं इसका फीस का क्या रहने वाला है। तो देखिए, फीस का यहाँ पर दिया गया है आवेदन शुल्क, जो कि है अनारक्षित अन्य पिछड़ वर्ग यानी कि जो जनरल है, ओबीसी है और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए दो सौ रुपये प्लस ऑनलाइन प्रक्रिया पच्चीस और कुल आपके दो सौ पच्चीस रुपये लगेंगे। अगर आप एस सी एस टी से हैं तो एक सौ पाँच रुपये और दिव्यांग कैटेगरी से हैं तो टोटल पच्चीस रुपये, भूतपूर्व सैनिक हैं तो एक सौ पाँच रुपये आपके रहने वाले हैं। ठीक है, इसके बाद हम देख लेते हैं vacancy में कि vacancy कौन कौन सी निकली है हमारी। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर रिक्तियों की संख्या दी हुई है, जिसमें कि आपको उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में प्रोग्रामर श्रेणी के दो पद हैं, दो प्रोग्रामर श्रेणी टू पद की एक रिक्ति है। ठीक है, यानी कि प्रोग्राम सेकंड श्रेणी के लिए एक जो है vacancy है। दूसरा Computer Operator ग्रेड बी के लिए तीन यहाँ पर पोस्ट हैं और साथ ही जो प्रबंधक सिस्टम है, जो यानी कि कंप्यूटर जो मैनेजर सिस्टम रहेगा उसकी एक पोस्ट है। टोटल मिला के पाँच पोस्ट उन्होंने निकाली हैं। ठीक है, तो चलिए हम देख लेते हैं कि आपकी जो एलिजिबिलिटी मांगी गई है वो क्या-क्या मांगी गई है। ठीक है, तो देखिए प्रोग्रामर श्रेणी टू के लिए जो आपकी योग्यता मांगी गई है वो मांगी गई है मान्यता प्राप्त संस्था या विश्वविद्यालय से कंप्यूटर विज्ञान में पोस्ट ग्रेजुएट आपको होना चाहिए कंप्यूटर साइंस में। ठीक है, या फिर डीओई से ए स्तरीय प्रमाण पत्र होना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा जो देखिए आपको ये सब आना चाहिए, है ना, ओरेकल, इंग्रेस, साइबिस, मतलब ये नेटवर्किंग वगैरह से है। ठीक है ना, और अगर आपके पास देखिए यहाँ पर बोला गया है कि प्राथमिकता किसे दी जाएगी, तो जो प्रादेशिक सेना में, यानी कि अगर आप सेना में भर्ती हुए न्यूनतम दो वर्ष तक की अवधि तक आपने अगर सेवा दी है या फिर आप एनसीसी का बी प्रमाण सर्टिफिकेट, तो आपको जो प्राथमिकता है वो दी जाएगी। ठीक है, इसमें देखिए जो आपकी सैलरी रहने वाली वो भी काफ़ी अच्छी सैलरी है, लगभग चौंतीस हज़ार के समथिंग आपको जो है सैलरी मिलने वाली है, पे मैट्रिक लेवल सेवन रहने वाला है। ठीक है, इसके बाद दूसरी आती है हमारी Computer Operator की ग्रेड बी की। ठीक है, इसमें जो है आपकी तीन पोस्टें निकली हुई हैं। ठीक है, इसमें देखिए बावन सौ से बीस हज़ार के बीच आपकी पोस्ट सैलरी रहेगी और अट्ठाईस सौ ग्रेड पे है और लेवल फाइव की जो पोस्ट है इसमें आपको कंप्यूटर विज्ञान में डिप्लोमा के साथ स्नातक की उपाधि यानी कि ग्रेजुएशन या फिर डीओई से ओ प्रमाण पत्र की होना चाहिए। ठीक है, और आपको डी बेस यूनिक्स विंडोज़ में विंडोज़ सॉफ्टवेयर तथा ये सब आना चाहिए और नोबल एवं विंडो एंट्री एंड नेटवर्किंग होना चाहिए, ठीक है। और आपको हिंदी और अंग्रेजी में टाइपिंग आना चाहिए, हिंदी में 25 वर्ड पर मिनट और इंग्लिश में 40 वर्ड प्रति मिनट, ठीक है ना। और यहाँ पर भी वही है कि प्राथमिकता अगर आप सेना में भर्ती हैं दो साल तक तो उसे, या फिर एनसीसी का आपके पास बी प्रमाण सर्टिफिकेट है तो उसे दिया जाए, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा पोस्ट है वो है सिस्टम मैनेजर की, जिस जो कि चौवन सौ ग्रेड पे की सबसे बड़ी पोस्ट है। इसमें चालीस हज़ार तक आपको सैलरी देखने को मिलती है। इसमें आपके पास कंप्यूटर एप्लीकेशन में स्नातक होना चाहिए, ठीक है ना। और साथ ही अगर आप वही से, सेम है सेना में दो वर्ष का काम या एन सी सी बी का है तो आपको जो है प्राथमिकता दी जाएगी। चलिए हमने सैलरी देख ली है, एलिजिबिलिटी देख ली है, ठीक है। अब एज एज हम देख लेते हैं। एज की गणना जो है एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस के संदर्भ में की जाएगी। इक्कीस वर्ष की आपकी होना चाहिए और अधिकतम जो है चालीस वर्ष की होना चाहिए, ठीक है ना। तो इसमें आपको छूट देख लीजिएगा, छूट जो भी लिखी हुई है आप इसका notification डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। चलिए हम एग्जाम पैटर्न की बात कर लेते हैं कि आपका जो एग्जाम पैटर्न रहने वाला है वो क्या रहने वाला है, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि आपका जो एग्जाम पैटर्न है वो लिखित परीक्षा होगी, यानी कि ऑफलाइन होगी एवं साक्षात्कार के माध्यम से पदों एवं पर होने वाले चयन, यानी कि इंटरव्यू होगा और आपकी लिखित परीक्षा ली जाएगी, ठीक है। और टाइपिंग जहाँ पर होगी वो टाइपिंग ली जाएगी, ठीक है। यहाँ पर देखिए ओ एम आर बेस्ड आपका पेपर होने वाला है। चलिए हम एग्जाम पैटर्न की बात कर लेते हैं कि क्या क्या आपके पास पूछा जाने वाला है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसा कि यहाँ पर देख दिख रहा होगा आपको, ठीक है। यहाँ पर देखिए प्रोग्रामर श्रेणी two, computer operator grade B तथा प्रबंधक सिस्टम पदों हेतु परीक्षा की योजना। तो प्रोग्रामर श्रेणी टू के लिए आपको क्या क्या होने वाला है आपका एग्जाम पैटर्न। तो परीक्षा में एक प्रश्न पत्र होगा जो वस्तुनिष्ठ होगा, यानी कि वो ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा जो कि दो घंटे का रहने वाला है, जिसमें डेढ़ सौ प्रश्न होंगे, डेढ़ सौ अंक होंगे, ठीक है। और लगभग तीन गुना जो अभ्यर्थी हैं वो साक्षात्कार के लिए बुलाए जाएंगे vacancy के, ठीक है। और साक्षात्कार बीस अंक का होगा, कुल एक सौ सत्तर अंक होंगे, ठीक है। और इसकी जो निगेटिव मार्किंग भी रखी गई है जो है वन थर्ड, ठीक है। इसमें देखिए टॉपिक क्या क्या है, तो कंप्यूटर एप्लीकेशन अगर रहेगा आपका नब्बे मार्क्स का, इसमें रीजनिंग रहेगी तीस मार्क्स की, मैथमेटिक्स रहेगा पंद्रह का, इंग्लिश रहेगी पंद्रह मार्क्स की, टोटल होगा डेढ़ सौ और बीस नंबर का इंटरव्यू। ये हो गया आपका प्रोग्रामर श्रेणी टू के लिए। चलिए हम बात कर लेते हैं कंप्यूटर ग्रेड बी के लिए। तो कंप्यूटर ग्रेड बी में देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा वही सेम दो घंटे का टाइमिंग रहेगी। इसमें 85 प्रश्न होंगे, प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होगा जिसमें 170 टोटल रहेगा। इसके प्रश्न पत्र में अनिवार्य अर्हता संख्या एक पर आधारित 50 प्रश्न, ठीक है ना। इसके बाद हिंदी अंग्रेजी में आपको टाइपिंग करना पड़ेगी, कुल पचपन अंकों, उसके लिए भी आपको अंक दिए जाएंगे, ठीक है ना। दस दस मिनट की जो कि टाइपिंग होगी, ठीक है। इसमें भी एक सौ सत्तर मिनट सत्तर जो है आपके टोटल होने वाले हैं, दो सौ पच्चीस टोटल हो जाएंगे आपका, ठीक है। दो सौ पच्चीस का मार्क्स रहने वाले हैं, ठीक है। इसमें देखिए क्या क्या आने वाला है, तो कंप्यूटर एप्लीकेशन से आएंगे आपके पचास क्वेश्चन रहेंगे सौ मार्क्स के, रीजनिंग से दस क्वेश्चन बीस मार्क्स के, ठीक है। इसके बाद जनरल अवेयरनेस आएगी पंद्रह मार्क्स तीस क्वेश्चन, और इंग्लिश आएगी दस मार्क्स बीस क्वेश्चन। टोटल आपके होगा एक सौ सत्तर और पचपन की आपकी टाइपिंग होगी, तो टोटल होगा आपके दो सौ पच्चीस नंबर, ठीक है। इसके बाद जो आपका प्रबंधक सिस्टम है, यानी कि सिस्टम मैनेजर है, उसके क्या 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 पूछा जाने वाला है, तो वही दो घंटे का पेपर होगा, वस्तुनिष्ठ एट्टी फाइव प्रश्न एक सौ सत्तर, यानी कि प्रत्येक अंक दो क्वेश्चन मार्क्स रहने वाला है। सिलेबस उसका ये दिया गया है, इसमें आपको दिख रहा होगा कंप्यूटर एप्लीकेशन है, पचास क्वेश्चन सौ मार्क्स, रीजनिंग, मैथमेटिक्स, इंग्लिश, ठीक है, एट्टी फाइव क्वेश्चन रहेंगे, एक सौ सत्तर मार्क्स रहेंगे और फिर इंटरव्यू होगा पचास अंक का, ठीक है। तो ये आपको दिख रहा होगा। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर कैटेगरी वाइज जो आपका वो सिलेबस भी दिया गया है फॉर प्रोग्रामर ग्रेड टू। आप इसका ऑफिशियल नोटिस डाउनलोड करके इसे पूरा पढ़ लीजिएगा, ये पूरा सारा यहाँ पर दे रखा है, अलग अलग पोस्ट के लिए पूरा डिटेल्ड सिलेबस इन्होंने दे रखा है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की और वीडियो पाने के लिए जल्द ही हम इससे और भी जुड़ी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं, तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपका कोई डाउट है तो हमें कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। मिलते हैं तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।